आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे क्या आप ग्रो एप्लीकेशन के अंदर अपना UPI Lite आपने एक्टिवेट किया है और आप अपने UPI Lite के अंदर कुछ रुपए ऐड करके रखे हुए हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर पाँच सौ रुपये ऐड किए थे, लेकिन दस रुपये मैंने transfer कर दिए हैं। अब हमारे यहाँ पर चार सौ नब्बे रुपये बचे हुए हैं, लेकिन इन रुपए को हम अपने बैंक में लेना चाहते हैं, बैंक में transfer करना चाहते हैं। तो आखिरकार अपने UPI Lite ka paisa हम अपने बैंक में transfer kaise kar सकते हैं ग्रो एप्लीकेशन के अंदर, तो बस इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखिएगा, इसके अंदर हम आपको डिटेल्स में बताने वाले हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में ग्रो एप्लीकेशन ओपन करना है, पे के विकल्प पर आपको क्लिक करना है। तो आपके सामने ये सारे फीचर निकल कर आ जाएंगे। अब यहाँ पर UPI Lite पर क्लिक करिएगा। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है डीएक्टिवेट करने का, तो यहाँ पर आपको अपने UPI Lite को डीएक्टिवेट करना होगा। और यहाँ पर बताया गया है any balance will be refunded back to link bank account, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर मिलेगा डीएक्टिवेट बैंक, लेकिन यहाँ पर बताया जाता है कि जितना सारा आपका ये बैलेंस है ये आपके बैंक में चला जाएगा। जैसा कि हमारा एक ये वाला बैंक अकाउंट इसके अंदर लिंक है, तो हमारा सारा बैलेंस है हमारे इस बैंक में चला जाएगा। और जहां पर आपको दिखाई देगा कि आपको बताया भी गया है। तो अगर आप डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे, आपका सारा पैसा बैंक में चला जाएगा। लेकिन अगर आपके मन में प्रश्न आ रहा है कि यार हम इसे डीएक्टिवेट कर देंगे, क्या हमारा फिर से एक्टिवेट होगा या नहीं, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये फिर से आपका डीएक्टिवेट हो जाएगा अगर आप करना चाहेंगे, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो हम यहाँ से डीएक्टिवेट पर क्लिक करते हैं, हमारा UPI Lite जो फीचर होगा वो हमारा डीएक्टिवेट हो जाएगा। हमारा जितना सारा बैलेंस होगा हमारे बैंक में चला जाएगा, कोई भी परेशानी हमें यहाँ पर नहीं मिलेगी। अगर हम यहाँ पर कम से कम एक या दो घंटे का इंतजार करेंगे तो हमारे पास मैसेज भी आ जाएगा कि UPI Lite ka paisa आपके बैंक में सक्सेसफुली आ चुका है। तो इस तरीके से आप अपने ग्रो एप्लीकेशन के अंदर UPI Lite feature को बंद कर सकते हैं या उसे डीएक्टिवेट कर सकते हैं और आप अपने पैसे को बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर सकते हैं। ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हैं तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।